वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, स्टडी For civil services का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप स्टडी For civil services के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेज करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप ज्ञान सर जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। ज्ञान सर लिखना है, नॉर्मली ज्ञान सर स्मॉल लेटर में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ ज्ञान sir G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का स्टडी For civil services में। ये है साथियों हमारी ज्योग्राफी क्लास और मैं हूं निशित मिश्रा। साथियों आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो है भारत में कृषि। कृषि बहुत ही महत्वपूर्ण है, खासकर भारत के संदर्भ में अगर हम देखेंगे तो भारत को एक कृषि प्रधान देश कहा जाता है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसी टॉपिक की आज हम पूरी चर्चा करेंगे और जानेंगे महत्वपूर्ण बिंदु। लिखा हुआ है, भारत की आर्थिक समीक्षा 2020 के अनुसार देश की आबादी का 50% खेती से रोजगार प्राप्त करता है, कृषि से रोजगार प्राप्त करता है। यानी अगर हम कहें भारत की आधी आबादी जुड़ी हुई है किससे, खेती से, तो ये कोई दो राय नहीं होगी। लेकिन अगर हम जीडीपी में बात करें तो जीडीपी में इसका हिस्सा केवल पंद्रह परसेंट केवल पंद्रह परसेंट है, जो कि एक चिंताजनक बात है। जीडीपी में इस, इसका हिस्सा पंद्रह परसेंट है, इसका मतलब क्या है, इसको ऐसे समझो आप कि आ, कोई देश है उसमें सौ लोग हैं और वो देश सौ रुपये कमाता है, तो इस देश के जो पचास परसेंट आबादी है यानी पचास लोग जो हैं वो सौ रुपये में से केवल पंद्रह रुपये का योगदान देते हैं। यानी जब पैसे को बांटने की बात आएगी तो पचास परसेंट लोगों को ये पंद्रह रुपये बांटे जाएंगे और बाकी जो बचे आपके पचासी परसेंट वो पचास परसेंट लोगों को यानी पचास लोगों को बांटे जाएंगे। इससे आप अंदाज़ा लगा लो कि खेती करना भारत में एक फ़ायदे का सौदा क्यों नहीं है, इससे आपको आइडिया लग जाएगा। ठीक है, अब देखो, भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना 1960 में हुई है ना। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने 17 नवंबर 1960 को इसका नाम उत्तर प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय के नाम से रखा था। ये पंतनगर में है, अब ये है उत्तराखंड में, और अब इसका नाम है गोविंद वल्लभ पंत कृषि विश्वविद्यालय। ध्यान रखना, हमारे पड़ोस में ही है ये। आगे देखो, अब आगे देखते हैं कृषि के प्रकार। बहुत सारे प्रकार की कृषि होती है। देखिए, पहला है प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि। इस प्रकार की कृषि भारत के कुछ भागों में अभी भी की जाती है। प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि भूमि के छोटे टुकड़ों पर आदिम औजारों जैसे लकड़ी के हल, डाव और खुदाई करने वाली छड़ी और परिवार तथा समुदाय श्रम की मदद से की जाती है। इस प्रकार की कृषि प्राय मानसून मृदा की प्राकृतिक उर्वरता और फसल उगाने के लिए पर्यावरणीय परिस्थिति की उपयुक्तता पर निर्भर करती है। यह कर्तन दहन प्रणाली कृषि है। उत्तर पूर्वी राज्यों असम, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड में से झूम कहा जाता है। मणिपुर में पामलू और छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले तथा अंडमान निकोबार में इसे बोलते हैं दीपा। ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। सेकंड है गहन जीविका कृषि। इस प्रकार की कृषि उन क्षेत्रों में की जाती है जहां भूमि पर जनसंख्या का दबाव अधिक होता है। यह श्रम गहन खेती है जहां पर अधिक उत्पादन के लिए अधिक मात्रा में जैव रासायनिक निवेशों तथा सिंचाई का इस्तेमाल किया जाता है। यानी बड़े पैमाने पे यहाँ पे केमिकल और फर्टिलाइजर यूज़ होते हैं, पेस्टिसाइड वगैरह यूज़ होते हैं। आगे देखो, आगे है वाणिज्यिक कृषि। वाणिज्यिक कृषि क्या है? इस प्रकार की कृषि के मुख्य लक्षण आधुनिक निवेशों जैसे अधिक पैदावार होने वाले बीजों, रासायनिक उर्वरकों तथा कीटनाशकों के प्रयोग से उच्च पैदावार प्राप्त करना है। कृषि के वाणिज्यीकरण का स्तर विभिन्न प्रदेशों में अलग अलग है। उदाहरण के लिए हरियाणा, पंजाब में चावल एक वाणिज्यिक फसल है, परंतु ओडिशा में एक जीविका फसल है। देखिए, पंजाब हरियाणा में चावल एक वाणिज्यिक फसल है, इसका मतलब ये कि बड़े पैमाने पे यहाँ पे जो चावल का प्रोडक्शन होता है उसको बेच दिया जाता है। लेकिन ओडिशा में जो चावल का उत्पादन होता है उसको किसान बेचता नहीं है, बल्कि उसको किसान इस्तेमाल करता है अपने स्वयं के उपभोग के लिए। ठीक है, तो ये इन दोनों में अंतर है, आपको समझ में आया होगा। आगे देखो, आगे है रोपड़ कृषि। रोपड़ कृषि भी एक प्रकार की वाणिज्यिक कृषि है, यानी एक प्रकार की कॉमर्शियल क्रॉप जो है, एक कॉमर्शियल एग्रीकल्चर का एग्जाम्पल है ये। ठीक है, इस प्रकार की खेती में लंबे चौड़े क्षेत्रों में एकल फसल बोई जाती है, एक प्रकार की फसल बोएंगे। रोपड़ कृषि उद्योग तथा कृषि के बीच एक अंतरा प्रश्न यानी इंटरफेस है। रोपड़ कृषि व्यापक क्षेत्र में होती है तथा अत्यधिक पूंजी श्रमिकों की सहायता से की जाती है। इससे प्राप्त सारा उत्पादन उद्योगों में कच्चे माल के रूप में इस्तेमाल होता है। भारत में चाय, कॉफ़ी, रबड़, गन्ना, केला इत्यादि महत्वपूर्ण रोपड़ फसलें हैं। असम और उत्तरी बंगाल में चाय, कर्नाटक वहाँ की प्रमुख रोपड़ फसलें, यानी बड़े पैमाने पर इनको हम वहाँ की करते हैं। आगे देखो, आगे है कृषि जलवायु क्षेत्र। पेपर में खूब पूछता है। भारत में पंद्रह कृषि जलवायु क्षेत्र हैं, इस लाइन को तो सीधे सीधे याद कर लो। कृषि अर्थव्यवस्था में क्षेत्रीकरण संबंधी पूर्व अध्ययनों पर गौर करने के उपरांत आयोग ने कृषि जलवायु क्षेत्रों के आधार पर कृषि योजना तैयार करने की अनुशंसा की। कृषि जलवायु विशेषताओं, विशिष्ट मिट्टी के प्रकार, तापमान तथा वर्षा तथा विविधता सहित जलवायु और जल संसाधनों की उपलब्धता के आधार पर संसाधन विकास के लिए कृषि क्षेत्र को मोटे तौर पर पंद्रह श्रेणियों में बांटा गया है। ये श्रेणियां हैं, इनको देख लो एक बार, है ना, बस नाम ही देखना है, ज़्यादा कुछ खास नहीं है इसमें। देखो, पहला पश्चिमी हिमालय श्रेणी, पूर्वी हिमालय श्रेणी, निम्न गंगा मैदान, मध्य गंगा मैदान, उच्च गंगा मैदान, गंगा पार का मैदान, पूर्वी पठार तथा पर्वतीय क्षेत्र, पश्चिमी पठार तथा पर्वतीय क्षेत्र, केंद्रीय पठार तथा पश्चिमी क्षेत्र और दसवें नंबर पे है दक्षिण पठार तथा पर्वतीय क्षेत्र, पूर्वी तटीय मैदान और पर्वतीय क्षेत्र, पश्चिमी तटीय मैदान और पर्वतीय क्षेत्र, गुजरात के मैदानी तथा पर्वतीय क्षेत्र।
पश्चिमी मैदान तथा पर्वतीय क्षेत्र एवं द्वीप समूह। तो टोटल पंद्रह है, बस नाम याद रखना, पंद्रह, बाकी ये सब इंपॉर्टेंट नहीं। National bureau of soil survey के अनुसार भारत को 20 कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्रों में ये इंपॉर्टेंट है और 60 कृषि पारिस्थितिकी उप क्षेत्रों में बांटा गया है। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना कि भारत में कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्र कितने हैं, 20, ठीक है, और भारत में कृषि जलवायु क्षेत्र कितने हैं, 15। भारतीय कृषि का इतिहास पुस्तक एम एस रंधावा के द्वारा लिखी गई है। इनका पूरा नाम मोहिंदर सिंह रंधावा है, ठीक है। ये देखिए, ये सवाल यहाँ पर क्यों आया है, क्योंकि ये सवाल पीसीएस की प्रीवियस ईयर की परीक्षाओं में पूछा जा चुका है, इसीलिए हमने यहाँ पर इसको रखा है। तो इसको जो है आप सीधे सीधे याद कर लेना, ठीक है। तो ये है, आगे देखो, आगे है खाद्य एवं कृषि संगठन के मानकों के अनुसार खाद्यान्न के सुरक्षित भंडारण के समय चौदह प्रतिशत तक ही सापेक्षिक आर्द्रता होनी चाहिए। सब प्रीवियस ईयर पेपर में आए हुए हैं। एक साथ अधिक भूमि या दो, दो से अधिक फसलें उगाना अंतरफसली खेती कहलाता है। मिश्रित कृषि का तात्पर्य है जहाँ पर खेती के साथ पशुपालन भी हो, ठीक है। भारत में ठेकेदारी कृषि को लागू करने वाला पहला राज्य पंजाब है। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग इसको कहा जाता है। सिक्किम पूर्वोत्तर में स्थित एक पहाड़ी प्रदेश है। यहाँ की अधिकांश भूभाग जंगलों से घिरा है। इस राज्य की कुल भूमि का दस प्रतिशत से भी कम कृषि कार्य के लिए उपलब्ध है। संतुलित उर्वरकों का उपयोग उत्पादन बढ़ाने के लिए, खाद्य की गुणवत्ता उत्तम करने के लिए, भूमि की उत्पादकता बनाए रखने के लिए किया जाता है, ठीक है। यानी संतुलित उर्वरकों का इस्तेमाल आप करोगे तो यही चीज़ें होंगी। आगे देखो, भारत में बीज ग्राम संकल्पना का मुख्य उद्देश्य एक, एक, एक समान विचारों वाले किसानों का स्वयं सहायता समूह में एक साथ प्रशिक्षण प्रदान करना, जिससे वे अपनी पसंद की फसलों को उत्पादित करके एक साथ काम कर सकें। एगमार्क क्या है? एगमार्क जो है केंद्र सरकार देता है, जो कि खाने की चीज़ों पर दिया जाता है, ठीक है, और उन चीज़ों पर दिया जाता है जो कृषि उत्पाद है, ध्यान रखना, ठीक है। कब से लागू है ये आपको ध्यान रखना चाहिए, लागू है उन्नीस सौ अड़तीस से, ठीक। आगे देखो, आगे देखिए, आगे है किसान क्रेडिट कार्ड योजना केसीसी पूरे देश में संचालित हो रही है। इसका क्रियान्वयन वाणिज्यिक बैंकों, सहकारी बैंकों तथा क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों द्वारा किया जा रहा है, ठीक है। अगर साथियों आप इस पीडीएफ को प्राप्त करना चाहते हैं तो इन दिए गए नंबर्स पर कॉल करके आप हमें मैसेज कर सकते हैं और इन पेड ग्रुप में जो पीडीएफ है इनको प्राप्त कर सकते हैं। आगे देखो, हरी खाद कृषि उस सहायक फसल को कहते हैं जिसकी खेती मुख्य भूमि में पोषक तत्वों को बढ़ाने के लिए उसमें जैविक पदार्थों की पूर्ति करने के उद्देश्य से की जाती है। ढैंचा में सनई, लोबिया, ठीक है, ग्वार की तुलना में अधिक नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है।
संतुलित, अच्छा इस पॉइंट को हमने पढ़ लिया। भारत में जैविक कृषि को बढ़ावा देने के लिए दसवीं पंचवर्षा दसवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान राष्ट्रीय जैविक खेती परियोजना अक्टूबर 2004 में शुरू की गई। विश्व स्तर पर अल्बर्ट हावर्ड को आधुनिक जैविक कृषि का जनक माना जाता है। ये लाइन इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। तथा वृहद स्तर पर जैविक कृषि अपनाने वाला विश्व में पहला देश क्यूबा है। तो ये हुआ एक छोटा सा वीडियो। कल के वीडियो में हम बात करेंगे भारत की प्रमुख क्रांतियाँ, इनको हम देखेंगे, ठीक है। ये वाला टॉपिक हम डिस्कस करेंगे अगली क्लास में, ठीक। तो ऐसा है, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।